हेलो नमस्कार साथियों, मैं प्रेम आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल पे। जैसे आपको बताया कि हम इस वीडियो में मैं आपके साथ current affairs 2020 के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर डिस्कस करूं और उसके साथ साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी डिस्कस करूं जो आपके एसएससी रेलवे में रेलवे ने अपने 2016, 17, 18, 19, 20 में पेपर में पूछे गए हैं। उसके जैसे आप देख सकते हो कि आपके आगामी पेपर कैसे बनेंगे। फाइन, बच्चों का कमेंट आया था कि सर कोविड नाइन्टीन से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं। ठीक है, आपकी बात बिल्कुल सही है। देखो अगर मैं आपको गिनती के तीन से चार क्वेश्चन कोविड नाइन्टीन के करवा दूं, क्या पता उन तीन चार में से क्वेश्चन ना बने। ना पेपर मैंने बनाया ना पेपर आपने बनाया। ठीक है, तो पेपर किसने बनाया, वो एग्जामिनर ने बनाया, उसका कुछ नहीं पता, वो कोई भी क्वेश्चन डाल देता है। इसलिए जो जो इंपॉर्टेंट लगते हैं कोविड नाइन्टीन के वही मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। लेकिन किसी ने बुरा नहीं मानना, क्वेश्चन अच्छा उठाया कि सर कोविड नाइन्टीन से क्वेश्चन कम आ रहे हैं। हाँ, ये बात सच्ची है। पहले हम सोच रहे थे कि कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन से क्वेश्चन ज़्यादा बनेंगे पेपर में, लेकिन ऐसा एग्जामिनर नहीं पूछ रहा है, वो पहले वाला ही पैटर्न उठा रहा है। वो कोविड नाइन्टीन से एक या दो क्वेश्चन मुश्किल से पूछ रहा है, लेकिन हमें तो करके चलना ही होगा। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके मन में डाउट था, मुझे अच्छा लगा आपने पूछा। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड डाउट हो तो आप बेझिझक मुझसे लिख सकते हैं। फाइन, अब मैं और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कोविड नाइन्टीन से जो होंगे वही मैं बस आपके साथ डिस्कस करूँगा। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन आज का पहला दोस्तों आपके सामने, हाल ही में किस राज्य ने राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण अधिनियम 2008 की वैधानिकता को उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी है? ठीक है, देखो क्वेश्चन अच्छा है ना कि भारत के किस राज्य ने हाल ही में राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण अधिनियम 2008 की वैदिक वैधानिकता को उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी है? छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, बिहार या मध्य प्रदेश ने। ऐसा भारत के किस राज्य ने किया? आपका टाइम शुरू हो चुका है, फटाफट सारे बच्चे मुझे इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। किसी बच्चे ने भी चैट बॉक्स में चैट नहीं करनी है, सिर्फ और सिर्फ मुझे इनके आंसर देते जाना है। ये आपका समझ लो मॉक टेस्ट चल रहा है। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए छत्तीसगढ़ ने। ठीक है, हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य ने राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण अधिनियम 2008 की वैधानिकता को उच्चतम न्यायालय में चुनौती दी है। फाइन, और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने, वर्ष 2020 की जनगणना में पहली बार सिखों की गणना एक अलग जातीय समूह के तौर पर किस देश ने की है? अमेरिका ने की है, भारत ने, ऑस्ट्रेलिया या इनमें से कोई नहीं। आपको पता है सिख लोग जो सरदार लोग होते हैं वो भलाई के काम बहुत ज़्यादा करते हैं। जैसे लॉकडाउन में भी उन्होंने जगह जगह लंगर वगैरह चलाए थे। और आपने वीडियो भी देखी होगी आजकल बहुत वायरल हो रही है कि दिल्ली में जो बंगला साहिब गुरुद्वारा है वहाँ पे फ्री डायलिसिस सेंटर भी खोला गया है। ठीक है, अगर आपको नहीं पता हो तो आप ज़रूर देख सकते हैं, आप वहाँ चले जाना, वहाँ पे फ्री डायलिसिस सेंटर हो रहा है। देखो ये बहुत ही भलाई के काम हो रहे हैं। फाइन, वर्ष 2020 की जनगणना में पहली बार सिखों की गणना एक अलग जातीय समूह के तौर पर किस देश ने की है? मैं किसी जाति भेदवाद में कोई बात नहीं हो रही है, क्वेश्चन पेपर में बन सकता है, तो इससे रिलेटेड मैंने आपको एक दो बातें बता दी हैं। अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया या इनमें से कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन है अमेरिका ने। ठीक है, ऐसा पहली बार किया गया है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने, निम्न में से कौन सा भारतीय शहर जे एल एल वैश्विक गतिशील शहर सूचकांक में पहले स्थान पर है? ये 2020 में के अकॉर्डिंग आपने मुझे बताना है। बेंगलुरु, पुणे, कोलकाता या हैदराबाद। जे एल एल वैश्विक गतिशील शहर सूचकांक में पहले स्थान पर है। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हैदराबाद। फाइन। और तेलंगाना राज्य का फॉर्मेशन दो जनवरी सॉरी दो जून 2014 को हुआ था, ठीक है। और इसकी कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी है हैदराबाद। फाइन। और इसके साथ साथ यहाँ पे कुल जिले हैं तैंतीस और यहाँ पे गवर्नर है सौंदर रंजन जी, ठीक है। ये थोड़ा नाम अजीब सा है तो आपने तो कोई चिंता नहीं करनी है, आपने साउंड भी लगा लो, कोई आप छोटी सी ट्रिक लगा लो, रा रंजन लगा लो, ये तेलंगाना हाई तेलंगाना के गवर्नर यानी राज्यपाल है। अगर पेपर में क्वेश्चन बनेगा तो आप देखते टिक कर लोगे। उसके साथ साथ यहाँ पे चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव जी हैं और यहाँ पे बाय कैमरल यानी यहाँ पे विधानसभा भी है और यहाँ पे विधानमंडल भी है। यहाँ की विधानसभा में 119 और विधानमंडल में 40 सीट्स हैं। यहाँ से राज्यसभा में सात और लोकसभा में सत्रह सीट्स हैं, ठीक है। देखो अट्ठाईस राज्य हैं तो हर राज्य की राज्यसभा, लोकसभा, वहाँ पे विधानमंडल की, विधानसभा की, तो वैसे विधानमंडल छः ही हैं, तो फिर भी लगा के चलो कि हर राज्य की विधानसभा तो आपको याद करनी होगी। अब ये कैसे याद होएगी, इसकी ट्रिक भी नहीं बनेगी, ठीक है, क्योंकि नंबर्स हैं, ट्रिक बनाओगे कंफ्यूज ना हो जाओ, तो ये आपको बार बार रिवीजन करने से याद होगी। कोई भी चीज़ होती है उसकी बार बार रिवीजन करते चलो, आपके पेपर को याद हो जाएगी, यानी आपके पेपर में अगर क्वेश्चन बनेगा तो आप बिल्कुल ठीक करके आओगे। फाइन। लेकिन आजकल राज्यसभा लोकसभा से क्वेश्चन कब बन रहे हैं उनकी सीट से, तो हमें तो करके ही जाना पड़ेगा। और यहाँ का खुद का हाई कोर्ट है। Fine. Next question number fourth आपके सामने, हाल ही में किस राज्य के नगर पालिका चुनावों में फेस रिकग्निशन ऐप का इस्तेमाल किया जाएगा? उड़ीसा, तेलंगाना, बिहार या उत्तर प्रदेश। ऐसा हाल ही में किन कहाँ के नगर पालिका चुनाव में इस ऐप का इस्तेमाल किया जाएगा?
इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? आपका टाइम शुरू हो चुका है। मैं आपको हर क्वेश्चन के लिए 10 से 15 सेकंड दे देता हूँ। जैसे ही मैं आपको क्वेश्चन पढ़ता हूँ आपका टाइम शुरू हो जाता है और आप फटाफट ऑप्शन पढ़ते मुझे इसका आंसर दे दिया करो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option B Telangana. Fine. Next यानी क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है आपके सामने। हाल ही में किस राज्य सरकार ने जिसने राज्य में पहला जैव प्रौद्योगिकी पार्क यानी बायोटेक्नोलॉजी पार्क करने की स्थापना की घोषणा की है? यानी किस भारत के राज्य सरकार ने बायोटेक्नोलॉजी पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? पंजाब ने की है, राजस्थान ने की है, गुजरात ने की है या महाराष्ट्र ने की है? ठीक है, और आपको पता है कि महाराष्ट्र में कितना कोरोना फैल रहा है। जैसे कि अगर हमारे भारत में पैंतीस हज़ार केस आ रहे हैं तो पच्चीस से तीस हज़ार केस तो सीधा महाराष्ट्र में आ रहे हैं। इसलिए दोबारा लॉकडाउन की स्थिति नहीं बननी चाहिए, तो आप अपनी सेफ्टी आपके हाथ में ही है। फाइन। आप जब भी घर से बाहर से घर से बाहर निकलो तो आप मुंह पे मास्क लगा के ज़रूर निकलो। कुछ कहते हैं कि सर वो नहीं लगा रहे, कोई लोग लगा रहे हैं, नहीं लगा रहे, लेकिन आपकी सेफ्टी आपके हाथ में है। आप अपना पूरा ध्यान रखो, भीड़ में कहीं मत जाओ। फाइन। होली का त्यौहार है, सबने आराम से अपने घर पे होली मनानी है और आपको पता है पेपर भी हैं, तो इस किसी बच्चे ने भी कोई रिस्क नहीं लेना है। वैसे वैकेंसी कम निकलती है और एक एक आधी निकलती है तो किसी का पेपर लीक, किसी की वैकेंसी कैंसिल हो जाती है, तो आपने कोई भी रिस्क नहीं लेना। अब सी एच एस एल के पेपर आने वाले हैं, एम टी एस है, एस एस सी जी डी है, रेलवे ग्रुप डी पेपर है, सब अपनी तैयारी में ध्यान रखो। एक बार नौकरी लग जाए अगले साल धूमधाम से होली मना रहा। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राजस्थान। फाइन। होली हर साल आनी है लेकिन वैकेंसी आजकल हर साल नहीं आती। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में विश्व बैंक ने किस राज्य के अंतर्देशीय जल परिवहन परियोजना के लिए 630 करोड़ रुपए के ऋण को मंजूरी दे दी है? यह अमाउंट भी पेपर में पूछा जाता है। बिहार के, असम, नागालैंड या इनमें से कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी असम के। फाइन। और असम राज्य का फॉर्मेशन यानी 26 जनवरी 1950 को असम राज्य बना था। इसके साथ साथ ही 26 जनवरी 1950 को एक और इंस्टीट्यूट यानी एक और चीज़ का निर्माण यानी एस्टेब्लिश हुई थी, वो मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। फटाफट मुझे उसका आंसर दो। इसलिए मैं आपको बार बार कहता रहता हूँ, आप मेरी हर वीडियो को देखा करो और आप इन वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर करा करो। ठीक है, इसकी कैपिटल है दिसपुर और यहाँ की लार्जेस्ट सिटी है गुवाहाटी। यहाँ पे कुल जिले हैं 33। फाइन। और इसके साथ साथ यहाँ पे गवर्नर हैं जगदीश मुखी जी और यहाँ पे चीफ मिनिस्टर हैं सर्बानंदा सोनोवाल और ये बीजेपी पार्टी की है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ विधानसभा है और इनकी विधानसभा में 126 सीट्स हैं और यहाँ से राज्यसभा में 7 और लोकसभा में 14 सीट्स हैं। ठीक है, ये तो डबल ही हो गई। और इसके साथ साथ आपको गुवाहाटी हाई कोर्ट के बारे में मैं आप बहुत बार डिस्कस कर चुका हूँ और आज भी मैं डिस्कस करूँगा।
सबसे पहले मैं दोबारा रिकॉल करवा रहा हूं ताकि जिससे आपकी रिवीजन हो जाए। हाई कोर्ट का आर्टिकल हमारे संविधान में 214 यानी 214 है। सुप्रीम कोर्ट का क्या है, वो है 124। ठीक है, अब एक दो क्वेश्चन मैं पहले आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कस करूंगा। फर्स्ट फीमेल सुप्रीम कोर्ट जज यानी सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज का नाम सारे बच्चे मुझे फटाफट चैट बॉक्स में दो। आपके पास मात्र 10 से 15 सेकंड है, आप मुझे बताओ कि फर्स्ट फीमेल सुप्रीम कोर्ट जज, सारे बच्चों ने मुझे इसका आंसर देना है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फतीमा बेफ। ठीक है, ये पहली महिला सुप्रीम कोर्ट की जज बनी थी। और एक क्वेश्चन बनता है जो बच्चों को कंफ्यूज करता है, first female high court chief justice of India, यानी हाई कोर्ट की कौन चीफ जस्टिस बनी थी और ये सबसे पहले हिमाचल प्रदेश की बनी थी। यानी ऐसी कौन सी महिला है जो हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बनी थी, उनका नाम है लीला सेठ, और ये किस हाई कोर्ट की बनी थी, तो वो बनी थी हिमाचल प्रदेश की। ठीक है, जो भी क्वेश्चन बने आपने ध्यान रख लेना है। और अब गुवाहाटी हाई कोर्ट की बात आई है तो सारे बच्चे मुझे पहले फटाफट बताओ कि सबसे ज़्यादा स्टेट्स किस हाई कोर्ट में आते हैं, वो तो गुवाहाटी गुवाहाटी हाई कोर्ट में आते हैं, ये तो मैं आपको बता चुका हूँ। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ चार स्टेट्स आते हैं। ठीक है, बॉम्बे हाई कोर्ट में चार स्टेट नहीं आते, पहले दो स्टेट और दो यूटी आते थे। मैं दोबारा आपकी कंफ्यूजन दूर कर दूं, कुछ नए बच्चे आते हैं, लेकिन अब आपको पता है दादर एंड नगर हवेली एंड दमन एंड दीव को एक यूटी बना दी गया है। तो बॉम्बे हाई कोर्ट में अब दो स्टेट गोवा महाराष्ट्र एक यूटी आती है। सबसे ज़्यादा स्टेट्स गुवाहाटी हाई कोर्ट में आती है। और सारे बच्चे मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो, मैं आपको कोई ऑप्शन नहीं दूंगा, ये मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मिजोरम। ठीक है, ये चारों के चारों स्टेट गुवाहाटी हाई कोर्ट में आते हैं। पंजाब और Haryana high court, Punjab Haryana Chandigarh high court, fine, आप ऐसे याद रख सकते हैं। और वर्तमान में भारत में 25 हाई कोर्ट हैं, सबसे नया आंध्र प्रदेश का है। सबसे ओल्डेस्ट हाई कोर्ट कोलकाता का है, जिसकी स्थापना अठारह सौ बासठ में हुई थी। ठीक है, ये सारी बातें आपने याद रख लेनी है और मैं आपके साथ पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, ओलेक्सी हचारुक ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, यह किस देश के प्रधानमंत्री थे? यूक्रेन के, कोंगो के, गुइना के या इनमें से कोई नहीं। आपके पास मात्र पंद्रह सेकंड है। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन है यूक्रेन के। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर एट्थ, फटाफट आप इसको पढ़ो और मुझे इसका आंसर दो। हाल ही में भारत ने किस परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? के नाइन, के फोर, आसमान के एट या इनमें से कोई नहीं। हाल ही में भारत ने किस परमाणु बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है?
ये किसका किया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी के फोर का। फाइन। नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों आपके सामने। हाल ही में बापू नाडकर्णी का निधन हो गया है, वह किस खेल से जुड़े हुए थे? क्रिकेट से जुड़े हुए थे, टेबल टेनिस से, साइकिलिंग के, या इनमें से कोई नहीं। आपका टाइम हो चुका है शुरू, सारे बच्चे मुझे फटाफट इसका आंसर दो। हाल ही में बापू नाडकर्णी का निधन हो गया, वह किस खेल से जुड़े हुए थे? इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन है क्रिकेट। फाइन। नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर टेंथ है और आप मुझे आशा है कि आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इस वीडियो को लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करो, यही हमारे लिए मोटिवेट होने का तरीका है। ठीक है, भारत सरकार द्वारा देश में ड्रोन रखने वाली सभी लोगों से कितने तारीख तक रजिस्ट्रेशन करा लेने के लिए कहा गया था? ये 2020 का क्वेश्चन है, अगर आगामी पेपर बने तो मैंने आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। भारत सरकार द्वारा देश में ड्रोन रखने वाले सभी लोगों से कितने तारीख तक रजिस्ट्रेशन करा लेने के लिए कहा गया था? तीस जनवरी, इकतीस जनवरी, दो जनवरी या पाँच जनवरी को। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इकतीस जनवरी तक के लिए कहा गया था। और नेक्स्ट, ड्रोन तो आपको पता होगा कि जैसे जो हवा में घूमते हैं, आपने देखा होगा कि लॉकडाउन में भी अभी भी ड्रोन से कई जगह निगरानी की जाती है। Fine. Next question number eleventh, हाल ही में द्वीप विकास एजेंसी आइलैंड डेवलपमेंट एजेंसी की छठी बैठक का आयोजन किस शहर में किया गया है? नई दिल्ली, पुणे, अहमदाबाद या इनमें से कोई नहीं। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? आपका टाइम खत्म हो चुका है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नई दिल्ली में। नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, रोजगार संगी ऐप। रोजगार संगी ऐप हाल ही में किस राज्य ने लॉन्च की है? मैंने आपके साथ एक संगी ऐप से ऐसे ही डिस्कस करी थी, अब है ये रोजगार संगी ऐप। सिक्किम, छत्तीसगढ़, असम या मेघालय। रोजगार संगी ऐप भारत के किस राज्य द्वारा लॉन्च की गई है? तो ये की गई है छत्तीसगढ़ के द्वारा। फाइन। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति द्वारा संवैधानिक सुधारों की घोषणा किए जाने पर प्रधानमंत्री ने कैबिनेट सहित इस्तीफा दे दिया था? अमेरिका, जापान, रूस या इनमें से कोई नहीं। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति द्वारा संवैधानिक सुधारों की घोषणा किए जाने पर प्रधानमंत्री ने कैबिनेट सहित इस्तीफा दे दिया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रूस ने। फाइन। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मैग्नस कार्लसन किस खेल से संबंधित है? ये न्यूज़ में थे, शतरंज, कबड्डी, हॉकी या इनमें से कोई नहीं। ये किस कारण न्यूज़ में थे ये हमारे पेपर में नहीं बनेगा, लेकिन ये क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। ये STATIC GK का भी क्वेश्चन बन सकता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों?
इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शतरंज। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने है, भारत और किस देश के बीच सहयोग कैजिन अभ्यास का आयोजन किया गया है? जापान, रूस, नेपाल या इनमें से कोई नहीं। आपको पता है जो अभ्यास होते हैं दो देशों के बीच में या तीन देशों के बीच में भी कई बार है एक दो अभ्यास, वो भी हमारे पेपर के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। इसके लिए भी मैं आपको एक अलग से वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। बस आप सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में सारे बच्चे कहेंगे तो मैं आपकी बहुत ही जल्दी इसके भी अलग से एक वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। भारत और किस देश के बीच सहयोग कैजिन अभ्यास का आयोजन किया गया है? जापान, रूस, नेपाल या इनमें से कोई नहीं। आपका टाइम फटाफट खत्म होने वाला है, सारे बच्चे मुझे इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जापान, भारत और जापान के बीच में। नेक्स्ट, और हाँ, जापान की कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी टोक्यो है, यहाँ की नेशनल लैंग्वेज है जापानीज, ठीक है। यहाँ पे एम्परर है नारुहितो जी और यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर है योशिहिदे सुगा, ठीक है। आपने एम्परर ही याद रख लेना है। और उसके साथ साथ यहाँ की लेजिस्लेचर को नेशनल डाइट कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ पे अपर हाउस है, जैसे भारत में भी अपर हाउस है उसको हाउस ऑफ एल्डर्स कहा जाता है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कहा जाता है, लेकिन यहाँ पे अपर हाउस को हाउस ऑफ काउंसलर्स कहा जाता है और लोअर हाउस को हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स कहा जाता है, ठीक है। जैसे हमारे भारत में है वैसे ही वहाँ पे अपर हाउस और लोअर हाउस है। अपर हाउस को हाउस ऑफ काउंसलर्स और लोअर हाउस को हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स कहा जाता है। और ये आपका होमवर्क है, सारे बच्चे मुझे फटाफट कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे कि भारत में अपर हाउस को अन्य किन किन नामों से जाना जाता है और लोअर हाउस को किन किन नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस देश ने हाल ही में अनिवार्य जातीय एकता विधेयक पारित किया है? अनिवार्य जातीय एकता निम्न में से किस देश के द्वारा यह विधेयक पारित किया गया है? तिब्बत, चीन, नेपाल या श्रीलंका के द्वारा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तिब्बत के द्वारा, ठीक है। अनिवार्य जाति एकता विधेयक तिब्बत के द्वारा पारित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हाल ही में निम्न में से किस देश में स्थित पूरे मैटरहॉर्न पर्वत को भारतीय तिरंगे की रोशनी से ढका गया है? स्विट्जरलैंड, अमेरिका, रूस या जापान। इसके अंदर मेनली आपको ये बताना है कि मैटरहॉर्न पर्वत किस राज्य में स्थित है, यानी विदेश में, यानी किस देश में स्थित है। इसके अंदर आपने मुझे सिंपली इस आंसर का जवाब देना है। इस क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा?
इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्विट्जरलैंड में। फाइन। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से भारत के किस राज्य की पुलिस ने एफआईआर की होम डिलीवरी सेवा शुरू की है? ये लॉकडाउन के दौरान यानी कोविड नाइन्टीन के दौरान शुरू की गई थी कि एफआईआर की होम डिलीवरी सेवा शुरू की गई है। हरियाणा, पंजाब, गुजरात या मध्य प्रदेश। ऐसा भारत के किस राज्य द्वारा की पुलिस के द्वारा शुरू किया गया है? इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा option D Madhya Pradesh. Next question number nineteen, Bharat के निम्न में से किस राज्य की सरकार ने मोदी किचन की शुरुआत की है? केरल, तमिलनाडु, ओडिशा या झारखंड। किस राज्य की सरकार ने मोदी किचन की शुरुआत की है? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तमिलनाडु ने। ठीक है, मोदी किचन की शुरुआत तमिलनाडु द्वारा की गई है। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कोरोना महामारी के दौरान किस शहर के चिड़ियाघर में एक बाघ कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाया गया था? भारत के चिड़ियाघर में, चीन के चिड़ियाघर में, न्यूयॉर्क के चिड़ियाघर में और फ्रांस के चिड़ियाघर में। और इस चिड़ियाघर का नाम सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये क्वेश्चन ना बने, क्वेश्चन ये बन सकता है कि उस चिड़ियाघर का नाम बताओगे और वह भारत के या जानी वो कहीं पे भी है तो वो कि उस वहाँ के देश के किस शहर में स्थित है। ठीक है, इन दोनों क्वेश्चन का आंसर सारे बच्चे मुझे देंगे। वो एक बाघ कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा option C New York. Fine. Next question number twenty one, निम्न में से भारत का कौन सा राज्य कोरोना रोगियों को दस हजार रुपये देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? ऐसा भारत का कौन सा राज्य है जो कोरोना रोगियों को दस हजार रुपये देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? मध्य प्रदेश ने इसकी शुरुआत की, महाराष्ट्र, ओडिशा या केरल। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option A Madhya Pradesh. Fine. Next question number twenty two, NASA ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर मानव आधारित शिविर स्थापित करने के लिए किस नाम से एक योजना तैयार की है? किसने किया है? इसरो ने नहीं, नासा ने। नासा ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर मानव आधारित शिविर स्थापित करने के लिए किस नाम से एक योजना तैयार की है? ये ऑप्शन आपके सामने, योजना का नाम थोड़ा अजीब है तो आपको ऐसे याद करना होगा। आप फटाफट ऑप्शन को पढ़ो और मुझे इसका आंसर दो। आपका टाइम शुरू हो चुका है।
सारे बच्चे फटाफट ऑप्शन को पढ़ो। अगर आप क्वेश्चन को दोबारा पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो। ये लो, आप फटाफट क्वेश्चन को पढ़ो और ये है इसके ऑप्शन। इसका क्या आंसर होने वाला है दोस्तों? इसका आंसर होने वाला है option A Artemis. Fine. Next question number 23, निम्न में से किस सोशल नेटवर्किंग साइट ने शॉर्ट नाम से short video mobile app launch करने की घोषणा की है? यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम या ट्विटर। इसके बारे में तो मुझे आशा है कि हर बच्चे को, यानी 100% नहीं तो नब्बे पिचानवे प्रतिशत बच्चे को इसका आंसर तो ज़रूर पता होगा, क्योंकि ये सोशल मीडिया का कोई क्वेश्चन हो जाए आ जाए और बच्चों को ना पता हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। निम्न में से किस सोशल नेटवर्किंग साइट ने शॉर्ट्स नाम से short video mobile app launch करने की घोषणा की है? यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम या ट्विटर। आपका टाइम तो शुरू हो चुका है, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जिस पे आप ये वीडियो देख रहे हो, ये यूट्यूब ने। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, हाल ही में नासा ने अंतरिक्ष में भूकंप, ज्वालामुखी विस्फोट के निगरानी करने के लिए किस नाम से एक नए इमेजिंग रडार सिस्टम का उपयोग करने का निर्णय लिया है? ये नहीं है कि कहीं सोचते होंगे कि पृथ्वी पर ही भूकंप ज्वालामुखी आता है, ये ऊपर आसमान में भी आता है, यानी अंतरिक्ष में भी भूकंप ज्वालामुखी विस्फोट होते हैं और उसकी निगरानी करने के लिए नासा ने हाल ही में किस नाम से एक नए इमेजिंग रडार सिस्टम का उपयोग करने का निर्णय लिया। मैं इसके आंसर को आप बताने के लिए मैं आपको मात्र 20 से 30 सेकंड दूंगा। C R S, C I R E S, volcano या फायर। आप क्वेश्चन को दोबारा पढ़ सकते हैं और इसके ऑप्शन है, आप पहले ऑप्शन को दोबारा देख लो। और ये है क्वेश्चन, आपको इसके थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन है तो इसलिए मैं आपको इसके अंदर मात्र 20 से 30 सेकंड दूंगा। आप सारे बच्चे मुझे फटाफट इसका आंसर दो और पेपर में क्वेश्चन बनेगा तो कोई बच्चा गलत नहीं करेगा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। फाइन। और इसकी फुल फॉर्म भी पेपर में पूछी जाएगी, तो फुल फॉर्म है CubeSat imaging radar for earth science. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 और एक करंट अफेयर का लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन शुरू होने वाले हैं। अगर अभी भी किसी ने इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो आप जरूर शेयर कर दो। निम्न में से किस देश ने मास्क पहनने और कोरोना वायरस के नाम लेने पर प्रतिबंध लगाया है? ठीक है, देखो ऐसा देश है जिसने इनके कोरोना पहनने, सॉरी मास्क पहनने और कोरोना वायरस के नाम लेने पर ही प्रतिबंध लगा दिया। तो ये क्वेश्चन तो देखो पेपर में अजीब सा जरूर बनेगा, एक्सेप्शनल केस कहते हैं ना, वो क्वेश्चन तो जरूर बनता बनता है। तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान या इनमें से कोई नहीं। ऐसा कौन सा देश है जिसने मास्क पहनने और कोरोना वायरस के नाम लेने पर ही प्रतिबंध लगा दिया था?
इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तुर्कमेनिस्तान। ठीक है, तो फिर इसकी कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी है आशा अशगाबाट और यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज है तुर्कमन। ठीक है, और जिन्होंने ये इतना बड़ा डिसीजन लिया है तो उसके प्रेसिडेंट का भी नाम भी जरूर हम याद रखेंगे, ये है बर्दी मुनहांदेमो। ठीक है, अजीब सा नाम है। ठीक है, और यहाँ के वाइस प्रेसिडेंट और चेयरमैन का तो और भी अजीब नाम है, आप छोड़ दो, सिर्फ प्रेसिडेंट का भी बर्दी मुहांदमो, ये याद रख लेना, आपका काम हो जाएगा अगर पेपर में क्वेश्चन बनेगा तो। Fine, next question number 26, जब बर्फ़ पानी के ऊपर तैरती है तब उसका डैश हिस्सा पानी के बाहर रहता है। 0.5, 0.3, 0.1 या 1। जब बर्फ़ पानी के ऊपर तैरती है तब उसका डैश हिस्सा पानी के ऊपर रहता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 0.1। ठीक है, वन बाई टेन का आता है। ठीक है, तो इस, इसका आंसर हो जाएगा 0.1। फाइन, जिस हिसाब से भी पेपर में पूछा जाए तो आप ध्यान रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, कम तापमा-, तापमान को मापने के यंत्र को कहा जाता है? डायगोमीटर, क्रायोमीटर, क्रोमेटोमीटर या साइमोमीटर। कम तापमान को मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है? इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा option B cryometer. Fine, next question number 28, Lok Sabha में राज्यों से कुल सदस्यों की संख्या होती है 630, 530, 430 या 330। वर्तमान का डाटा चेंज हो सकता है, वो सारा मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। आप मेरे को इसका आंसर ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताओ कि लोकसभा में राज्यों से कुल सदस्यों की संख्या होती है 630, 530, 430 या 330। इसका क्या आंसर है? कुछ बच्चे कहेंगे कि सर ने तो ऑप्शन गलत दे दिया। मैं आपको दोबारा कह रहा हूँ, आपने मुझे ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना है। मैं अभी आपके साथ राज्यसभा लोकसभा के मैक्सिमम मेंबर कितने और वर्तमान में कितने वहाँ पे मेंबर हैं सारा डिटेल में डिस्कस करूंगा। बस आप मुझे इसका आंसर दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 530। फाइन, सबसे पहले इसके अंदर लोकसभा और राज्यसभा की बात हो रही है तो हम पार्लियामेंट जरूर डिस्कस करेंगे। पार्लियामेंट ऑफ इंडिया का आर्टिकल हमारे संविधान में 79 है, ठीक है। और पार्लियामेंट के तीन भाग होते हैं, पहला प्रेसिडेंट, राज्यसभा और लोकसभा, ठीक है। ये तीनों पार्ट इंटीग्रल पार्ट है हमारे पार्लियामेंट के, ठीक है। तीनों आपने याद रख लेना है। इन तीनों को ही पार्लियामेंट यानी संसद के नाम से जाना जाता है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो हमारे राष्ट्रपति जी होते हैं वो ना तो राज्यसभा और ना ही लोकसभा के मेंबर या पार्ट होते हैं, ठीक है। पेपर में क्वेश्चन बनता है, सारे बच्चे कहते हैं कि पार्लियामेंट का भाग होता है तो इनके भी भाग होंगे, नहीं, वो पार्लियामेंट में आते हैं लेकिन ना तो वो राज्यसभा और ना ही वो लोकसभा के पार्ट होते हैं, ठीक है।
राज्यसभा का हमारे संविधान में आर्टिकल यानी अनुच्छेद 80 है और लोकसभा का क्या है, ये आपका होमवर्क है, लेकिन चलो मैं बता देता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा 81। आपको विधान स्टेट लेजिस्लेचर का हमारे संविधान में कौन सा आर्टिकल है, ये सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। उसके साथ साथ विधानसभा का भी सारे बच्चे मुझे इसका आंसर देंगे। फाइन, अब देखते हैं सबसे पहले हम राज्यसभा के मैक्सिमम मेंबर। राज्यसभा के मैक्सिमम मेंबर होते हैं 250, जिसमें से 238 मेंबर तो स्टेट और यूटी से आते हैं, ठीक है, और जो 12 होते हैं वो हमारे राष्ट्रपति जी के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं art, science, literature, social service के क्षेत्र से, ठीक है। ये तो होते हैं मैक्सिमम मेंबर राज्यसभा के। फाइन, लेकिन एट प्रेजेंट में राज्यसभा में कितने सदस्य हैं तो वो हैं 245, जिसमें से दो सौ उनतीस, टू टू नाइन स्टेट से आए हुए हैं और 4 यूटी से आए हुए हैं, ठीक है। 12 तो मनोनीत किए जाते हैं तो इसको आप अलग ही रख दो। 229 स्टेट से और 4 यूटी से आए हुए हैं, जिसमें से 3 दिल्ली और 1 पौंडीचेरी से। फाइन, ये सारे आपने याद रख लेना। वर्तमान में आपने यही याद रख लेना, 245 मेंबर है, लेकिन अगर मैक्सिमम पूछा जाए राज्यसभा का तो वो है 250 मेंबर का, ठीक है। और इसके साथ साथ अब हम लोकसभा के बारे में बात करेंगे। लोकसभा में मैक्सिमम सीट्स है 552 की, जिसमें से 530 मेंबर तो स्टेट से आते हैं, ठीक है, ये क्लियर हो गया। 20 मेंबर यूटी से आते हैं और 2 हमारे राज्यपाल के, ओ सॉरी, जो 2 हैं वो मनोनीत किए जाते हैं हमारे राष्ट्रपति जी के द्वारा, और ये दोनों के दोनों फ्रॉम एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से आते हैं, ठीक है। ये सारी बातें आपने याद लिखनी है। लेकिन वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं, ये कितने सदस्य हैं, फटाफट मुझे चैट बॉक्स में इसका आंसर दो। वर्तमान में लोकसभा में 545 सदस्य हैं, ठीक है। टोटल 552 है, लेकिन वर्तमान में 545 है, जिसमें से 530 स्टेट से आए हुए हैं, 13 यूटी से और 2 मनोनीत किए गए हैं। ये तो आपने लग रख लेना है। राज्यसभा में 12 मेंबर मनोनीत किए जाते हैं और लोकसभा में 2। कैसे याद रखोगे, राज्यसभा बड़ी राज्य 12, लोकसभा छोटी 2, ठीक है। बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं राज्यसभा और लोकसभा में, आप ऐसे याद रखो आपको याद हो जाएगा। अब 13 यूटी में भी बाइफर्केशन है, 7 तो दिल्ली से ही आते हैं, जो 6 बच गए और जो 6 हमारी यूटी हैं वो एक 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 से आते हैं, ठीक है। अभी आपको पता है नई नई यूटी बनी है तो उसके अंदर जैसे जैसे इलेक्शन होंगे, जो उसके अंदर चेंजेस होंगे वो सारे मैं आपसे डिस्कस करता चाहूँगा। लेकिन वर्तमान में ऐसा स्टेटस है तो आपको ऐसा याद करना होगा। फाइन। और आपको पता है लोकसभा में मैक्सिमम मेंबर डायरेक्ट इलेक्टेड होते हैं। Due to this reason is known as lower house और house of representatives, house of commons, ठीक है। देखो लोअर हाउस लोकसभा के तो मैंने आपको 3 नाम बता दिए, lower house, house of representatives और हाउस ऑफ कॉमन। और इसके अंदर आपको पता है ज़्यादा मेंबर डायरेक्ट इलेक्टेड, आपको पता है लोकसभा के इलेक्शन होते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ Lok Sabha is an subject of dissolution and it is dissolved by the President of India after every five year. जो लोकसभा है वो भंग की जाती है और इसको भंग हमारे राष्ट्रपति जी हर पाँच साल के बाद करते हैं, ठीक है। अगर बीच में नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाता है तो आपको पता है बीच में कई बार आता रहता है, और एक नॉन कॉन्फिडेंस मोशन से दूसरे नो कॉन्फिडेंस मोशन में अंतराल छः महीने का गैप होना जरूरी होता है, तो उसके बीच में ही लोकसभा को भंग किया जाता है, ठीक है। ये तो अलग सा मैटर है, तो याद रखना हर पाँच साल के बाद राष्ट्रपति जी लोकसभा को भंग करते हैं। और इसके अंदर S C S T, schedule caste और शेड्यूल ट्राइब के लिए भी कुछ सीटें रिजर्व हैं, ठीक है, और जो उनकी बेसिस ऑफ पॉपुलेशन के रेशो में सीट रिजर्व की गई है। एस सी के लिए 84 है और एस टी के लिए 47 है। अगर टोटल सीट पूछे सात चार ग्यारह और आठ चार बारह और एक तेरह, एक सौ इकतीस सीट्स रिजर्व है। फाइन, सारी बातें आपने जरूर याद रखनी है। लेकिन वुमेन के लिए कोई भी रिजर्वेशन नहीं है, ठीक है। एक सी ए भी आया हुआ था लेकिन कभी पास नहीं हुआ, जैसे होगा तो देखा जाएगा। आप सारी बातें जरूर याद रख लेना। और नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, वर्ष 1975 में आपात स्थिति के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? मोरारजी देसाई, फखरुद्दीन अली अहमद, पीवी सिंह या इंदिरा गांधी। नेशनल इमरजेंसी की बात हुई है और ये आज तक वर्तमान तक भारत में 3 बार लगी है और इसका आर्टिकल हमारे संविधान में 352 ही है, ठीक है। और इमरजेंसी प्रोविज़न ये प्रावधान हमने जर्मनी के संविधान से ले रखा है। अगर प्रेसिडेंट रूल यानी राष्ट्रपति शासन के बारे में पूछे तो इसका अनुच्छेद 356 है और फाइनेंशियल इमरजेंसी का अनुच्छेद हमारे संविधान में 360 है और ये आज तक हमारे संविधान यानी भारत में कभी नहीं लगी है और बहुत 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 अच्छी बात है। अगर ये लग जाएगी तो ये समझ लेना जो यहाँ के हमारे भारत के राज्य जितने भी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट है, एक सुप्रीम कोर्ट है और जिन जिन राज्यों की हाई कोर्ट है वहाँ के जजेस की सैलरी में भी डिडक्शन यानी कटौती की जाएगी, ठीक है। और आपने मुझे बताना है वर्ष 1975 के समय आपात स्थिति के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फखरुद्दीन अली अहमद, ठीक है। पहली नेशनल इमरजेंसी लगी थी उन्नीस सौ बासठ में और दूसरी लगी थी 1971 में। ये दोनों एक्सटर्नल एग्रेशन के कारण लगी थी, लेकिन 1975 में जो लगी थी ये इंटरनल एग्रेशन के कारण लगी थी। ये 1975 की पता कब से कब तक लगी थी, मैं आपको एग्जैक्ट डेट बता देता हूँ। 25 जून से लेकर 25 जून 1975 से लेकर 21 मार्च 1977 तक लग गई थी, ठीक है। इतनी लंबी लगभग 2 साल लगा लो लगी थी। तो इसके बाद ही ये क्या करा था कि प्रावधान किया गया था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 के तहत, कि इमरजेंसी भी can be imposed maximum for छः मंथ, यानी जो नेशनल इमरजेंसी है वो ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने के लिए इम्पोज कर सकते हैं। ये सारी amendment forty fourth amendment constitutional amendment act 1978 के तहत की गई थी। और जब भी ये नेशनल इमरजेंसी लगेगी इसको एक महीने के अंदर पार्लियामेंट से स्पेशल मेजोरिटी के तहत पास करवाना होता है। स्पेशल, सिंपल, इफेक्टिव, एब्सोल्यूट, ये चार पांच टाइप की मेजोरिटी हमारे पेपर पूछ जाती है, वो भी मैं आपके साथ आगामी वीडियो में डिस्कस करूंगा। और आपको पता होगा आर्टिकल 20 और 21 यानी अनुच्छेद 20 और 21 can not be suspended during national emergency. Fine. और आपको ये भी पता होगा, नहीं पता तो ध्यान रखना, लोकसभा और विधानसभा can be extended up to 1 year during national emergency. पूछा जाता है कि आपात स्थिति के दौरान लोकसभा और विधानसभा कितने समय के लिए एक्सटेंड की जाती है, तो एक साल के लिए की जाती है। फाइन, ये सारी बातें आपने जरूर याद रखनी है। Next question number 30, Kevin Durant कौन सा अंतर्राष्ट्रीय खेल खेलते हैं? गोल्फ, बेसबॉल, बास्केटबॉल या मुक्केबाजी? ये क्वेश्चन आगामी पेपर में ना बने, मैंने इसलिए आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ कि कुछ बच्चे कहते हैं कि सर खाली पूछ रहते हैं कि किस खेल से संबंधित है, ये क्या है वो है। देखो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं तो इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। इसका आंसर हो जाएगा बास्केटबॉल यानी option B. Next question number 31, my experiment with truth के लेखक कौन है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन और बहुत ही आसान क्वेश्चन। अरस्तु, विंस्टन चर्चिल, जेम्स मॉरिस या महात्मा गांधी। सी ए के, फटाफट सारे बताओ। सी ए के महात्मा गांधी जी 1915 को भारत लौटे थे, आपको पता है। इनका पहला चंपारण सत्याग्रह मैं बता देता हूँ 1917 में हुआ था। और नेक्स्ट अहमदाबाद मिल स्ट्राइक कब हुई थी और खेड़ा सत्याग्रह किस वर्ष होता है? सारे बच्चे मुझे फटाफट इसका आंसर दो। और इसका आंसर तो आपको पता है महात्मा गांधी जी हो जाएगा माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ का। सी ए के ई को आपने काट देना है। यूनिवर्सल ट्रिक है, मैंने आपको अपनी कल या परसों वाली वीडियो में, जैसे कल वाली वीडियो में मैं आपके साथ ये सारा मटेरियल डिस्कस किया था। महात्मा गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। इन्होंने क्या कहा था कि तुम अभी एक साल, जब ये 1915 को बाहर लौटे थे, कि तुम अभी राजनीति में नहीं घुसो, तुम अभी एक साल पूरे भारत का भ्रमण करो। Fine. Next question number 32, किसी कंपनी की प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में डैश से सुधार किया जा सकता है। बिक्री मूल्य में वृद्धि, लाभ के मार्जिन को कम करने, प्रतियोगिताओं की अनदेखी या ग्राहकों की आवश्यकताओं को समझना और पूरा करना। आप क्वेश्चन को दोबारा पढ़ सकते हैं, टिपिकल है। आपके पास मात्र 20 सेकंड है, मुझे इसका आंसर दो।
इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ग्राहकों की आवश्यकता को समझना और पूरा करना, यानी option D. Next question number thirty two, deficit financing का अर्थ है कि सरकार ने डैश से धन अर्जित किया है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से, वित्त मंत्रालय से, भारतीय रिजर्व बैंक से या विश्व व्यापार संगठन से। ये कुछ टर्म्स है जिसको मैं आपको अलग से डिस्कस करूंगा क्योंकि इनको थोड़ा ज़्यादा डीप में समझाना पड़ेगा, क्योंकि जो बच्चे जिनका इकोनॉमिक्स बैकग्राउंड नहीं होगा उनको थोड़ा टाइम लगेगा इनको समझने में, लेकिन चिंता नहीं करनी है। डेफिशिएंट फाइनेंसिंग का अर्थ है कि सरकार ने डैश से धन अर्जित किया है, ठीक है, ये तो आपको अभी समझ आ जाएगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक से, फाइन, यानी ऑप्शन सी आरबीआई, ठीक है, जो 1934 एक्ट के तहत इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी और इसकी एस्टेब्लिशमेंट 1935 में की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34, निम्नलिखित में से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है? जीवन वृत्त, आतंकी नीति, आंतरिक नीति, विदेश नीति या सभी विकल्प सही है। निम्नलिखित में से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है? किसकी जानकारी मिलती है? इसका आंसर हो जाएगा सभी विकल्प सही है, यानी इन तीनों की मिलती है। सॉरी, जीवन वृत्त, आंतरिक नीति या विदेश नीति। आंतरिक नीति है, कोई आतंकवादी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35, गुजरात का शासक बहादुर शाह किसके साथ हुए संघर्ष में मारा गया था? डचों के साथ, अंग्रेजों के साथ, पुर्तगाली या फ्रांस। गुजरात का शासक बहादुर शाह किसके साथ हुए संघर्ष में मारा गया था? फटाफट आसान क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा पुर्तगालियों के साथ। नेक्स्ट, और वास्को डी गामा भारत 1498 में आया था, ठीक है। और ये क्या, ये ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च लेकर लेने आया था और ये भारत से तीन बड़े बड़े जहाज भर के काली मिर्च लेके जाता है और वहाँ पे 60 गुना प्रॉफिट यानी मुनाफे पर बेचता है। जैसे कि अगर यहाँ से 100 रुपये की काली मिर्च लेके जा रहे 1 किलो, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, तो वहाँ पे 60 गुना प्रॉफिट लगा लो, ये 160 रुपये की बेचेगा, ठीक है। इसने इतना गुना प्रॉफिट कमाया था, पेपर में नहीं पूछा जाता, मैं आपके साथ जनरली डिस्कस कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36, पृथ्वी के किस भाग में निकेल और लोहे की प्रचुरता है? सियाल S I A L, Sima S I M A, नीफे N I F A. बच्चों को इससे याद होता है, कोई विकल्प सही नहीं है। पृथ्वी के किस भाग में निकेल और लोहे की, सियाल aluminium, magnesium, S I S I silicon या कुछ और होता है। सारे बच्चे मुझे इसका आंसर भी देंगे। और नीफे तो आपको पता चल गया निकल एफ ई आयरन का होता है, ठीक है। ये तो बच्चों को ऐसे याद हो जाता है। और नेक्स्ट यानी क्वेश्चन नंबर, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
थर्टी सेवन, कड़क तट कट कटकट तट कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है? गोवा से कोची तक, गोवा से द्वीप तक, दमन से गोवा तक या गोवा से मुंबई तक। जो कोणकट तट है वो कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है, यानी कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा दमन से गोवा तक। Fine. Next question number thirty eight, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथकली कर्नाटक, ओडिसी ओडिशा, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश। कौन सा जो नृत्य है वो सुमेलित नहीं है? इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कथकली कर्नाटक। ठीक है, कथकली केरल का है, भरतनाट्यम तमिलनाडु, ओडिसी ओडिशा, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश। अंधे जब अंधेरा होता है तभी जो पूड़ी होती है वो कच्ची पकती है। ठीक है, ट्रिक है, याद रख लेना। और Bharatanatyam Tamil Nadu, Kathakali Kerala. Next question number thirty nine, सिंचाई ऊर्जा उत्पन्न करने और परिवहन उद्देश्य के लिए भारत को सिंधु नदी से कितना जल उपयोग करने की अनुमति है? दस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत या पच्चीस प्रतिशत। इसके बारे में तो आप जानते हो जो ट्रीटी वगैरह हुई थी। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बीस प्रतिशत। फाइन। नेक्स्ट यानी लास्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से किस देश के साथ चीन की सीमा रेखा सबसे लंबी है? रूस, भारत, म्यांमार या मंगोलिया। चीन की सीमा रेखा सबसे लंबी है ऑप्शन डी मंगोलिया के साथ। फाइन। आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे हैं तो आप इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त का शेयर करो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। अगर अभी भी किसी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाना जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हम बहुत ही जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat। Thank you and have a nice day.